चाइनीज बैठे हैं, ये ज्ञान वो चाइनीज को दे रहा है कि देखो मैं कितना बड़ा स्टेट्समैन हूं। या तो फिर जो उसके चीनी मीनी चाव चाव अंकल आए थे ना, ही लीफिंग या ली हीफिंग जो भी उसका नाम हुई थी, उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस की पहली जंग थी, उन्नीस सौ पैंसठ की दूसरी जंग थी, उन्नीस सौ इकहत्तर की तीसरी जंग है। जंगें तुमने स्टार्ट करी और तुम कहते हो बहुत कुछ खोया, Bharat ने कुछ नहीं खोया। एक नशेड़ी यह कहता है कि हम Bharat के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, इमरान खान। दूसरा नशेड़ी कहता है ट्रेड कर दो। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों दोस्तों पाकिस्तान से ऐसी खबर है कि आप हंसते हंसते लोटपोट हो जाएंगे। यार ये सिर्फ पैसे नहीं मांगते, अब जैसे India से पैसे नहीं मांगते, इनको पता है India से कुछ नहीं मिलेगा, India इनको कौड़ी भर नहीं देगा, ठीक है, तो India से फिर कुछ और मांग लेते हैं ये, यानी कि मांगना है। अब शहबाज शरीफ ने एक और भंड मार दिया सॉलिड। ये क्या भंड मारा? कहता war is not an option, war is not an option. हमें Bharat के साथ नहीं लड़ना है क्योंकि हमने लड़ाइयां लड़ी हैं और क्या मिला? बेरोजगारी मिली, गरीबी मिली, मुफलिसी मिली। अरे बेरोजगारी, गरीबी, मुफलिसी तुम्हें मिली, हमें थोड़ा ना मिली, हमने तो अपने सिचुएशन बेहतर कर ली। लेकिन ये ज्ञान ये दे रहा है, सामने चाइनीज बैठे हैं, ये ज्ञान वो चाइनीज को दे रहा है कि देखो मैं कितना बड़ा स्टेट्समैन हूं। या तो फिर जो उसके चीनी मीनी चाव चाव अंकल आए थे ना, ही लीफिंग या ली हीफिंग जो भी उसका नाम है, वाइस प्रीमियर चाइना, या तो उसको इंप्रेस करने के चक्कर में है या उसने उसको बोला है, इसके चाइनीज अब्बू ने बोला है कि बेटे अब ये जो तू बकवास कर रहा है ना कश्मीर कश्मीर की, अब इसको बंद कर दे। अच्छा, शहबाज शरीफ को मैं एक और बात बोलना चाहता हूं। आपने बोला कि तीन जंगें हुई Bharat के साथ, यही बोला आपने शहबाज शरीफ साहब, तीन नहीं चार हुई थी, चार जंगें हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस की पहली जंग थी, उन्नीस सौ पैंसठ की दूसरी जंग थी, उन्नीस सौ इकहत्तर की तीसरी जंग थी, उन्नीस सौ निन्यानबे कारगिल की चौथी जंग थी। ये क्यों प्रॉब्लम है आपके साथ, बताऊं क्या पाकिस्तान में क्यों प्रॉब्लम है? क्योंकि पाकिस्तान में डेटा एनालिस्ट नहीं है। यह सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान में डेटा एनालिस्ट होते तो डेटा निकाल के बोलते कि प्रधानमंत्री जी आप बकवास कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में डेटा एनालिस्ट है नहीं। दोस्तों डेटा से याद आया कि डेटा एनालिस्ट, और डेटा एनालिस्ट से याद आया आज के हमारे स्पॉन्सर्स यानी कि Coding Invaders। इसके पहले कि मैं Coding Invaders के बारे में आपसे बात करूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह पूरा थीम है क्या। दोस्तों देखिए, data is everywhere. IPL, Bollywood, कोई भी कॉर्पोरेट हो, छोटा बिजनेस हो, बड़ा बिजनेस हो, entertainment, food processing, manufacturing, IT, medical, construction, health care business, कुछ भी आप काम करें, डेटा के बिना यह काम नहीं होता, राइट? अच्छा, एक बहुत बड़ी गलतफहमी है यार। गलतफहमी क्या है? गलतफहमी यह है कि नॉन IT वाला बंदा जिसको कोडिंग नहीं आती है वो ये काम नहीं कर सकता।
यह बहुत बड़ी गलतफहमी है और यह बात बिल्कुल झूठ है। ऐसा नहीं है। आप बिल्कुल भी नॉन आईटी फील्ड के हैं, आपको आईटी का आई नहीं पता, राइट? लेकिन आप फिर भी यह काम कर सकते हैं, क्योंकि कोडिंग इन्वेडर्स आपके लिए लाया है एक ऐसा कोर्स और कुछ ऐसी फैसिलिटीज और ऐसा प्रोग्राम जिससे आप जीतेंगे, आप सब कुछ सीखेंगे, आपकी प्लेसमेंट भी होगी। और अब मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूं जिससे आपको बड़ा फायदा होने वाला है, तो कान खोल के सुनिए। Don't be Shehbaz Sharif, be smart Sharif, right? दोस्तों, जो कोडिंग इन्वेडर्स का कोर्स है वो डेलॉइट, अमेजॉन, जी टीवी, फिलिप्स ऐसी कंपनियों में काम करे हुए लोगों ने डिजाइन कर रखा है। साढ़े छह महीने के अंदर ये आपको इस फील्ड में एक्सपर्ट बना देंगे, सिर्फ साढ़े छह महीने के अंदर। दोस्तों, ये जो पूरा कोर्स है ना इनका, कोडिंग इन्वेडर्स का, ये हंड्रेड परसेंट जॉब ओरिएंटेड है। मतलब इसमें ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको थ्योरी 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 पढ़ा रहे, नहीं, it is properly job oriented. आपको पता है कि ये कला सीख के, ये स्किल सीख के आपको एक अच्छी वेल पेइंग स्टेबल जॉब मिलेगी। तो दोस्तों, कौन कौन है जिसके लिए कोडिंग इन्वेडर्स बिल्कुल सही चीज है? पहली बात तो फ्रेशर, जिसको अपना करियर बनाना है एक फील्ड में, उसके लिए आइडियल है। दूसरा, जो नॉन आईटी बैकग्राउंड के हैं, जो आईटी में स्विच करना चाहते हैं, उनके लिए आइडियल है। और तीसरी चीज, अगर आप अपनी सैलरी से खुश नहीं है तो आपके लिए भी आइडियल है। इन तीनों लोगों के लिए, तीनों किस्म के लोगों के लिए कोडिंग इन्वेडर्स का यह कोर्स आइडियल है दोस्तों। और जैसा मैंने बोला कि साढ़े छह महीने के अंदर ही आपको एक्सपर्ट बना देंगे और hundred percent job seeking assistance ही आपको देते हैं, यानी कि face to face mock interviews, यानी कि अगर बाहर से कोई आएगा और आपका इंटरव्यू लेगा या आपका टेक्निकल टेस्ट लेगा तो क्या क्या पूछ सकता है, उसके बारे में बातचीत। हर एक चीज से आपको जॉब मार्केट के लिए प्रिपेयर करना, ये इनकी स्पेशलिटी है। कोडिंग इन्वेडर्स की जो प्रोजेक्ट बेस्ड स्टडी है ना दोस्तों, ये कमाल की है और इसमें इंडस्ट्री लीडर्स ने जो प्रोजेक्ट स्टडीज बनाई है ये आपके साथ शेयर करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तब आपको पता लगेगा कि रियल वर्ल्ड कैसे काम करता है। इनका फॉर्मेट इतना फ्लेक्सिबल है कि आप वीकेंड्स पे भी ट्रेन कर सकते हैं और वीकडेज में तो कर ही सकते हैं। इसके अलावा ये आपका सीवी भी बनाते हैं, आपको गाइड करेंगे कि सीवी कैसे बनाइए, आपको लिंक्डइन में सीवी कैसे डालना है, कैसे वेरियस प्लेटफॉर्म्स इस्तेमाल करने हैं आपको दोस्तों, ये सिखाते हैं कोडिंग इन्वेडर्स। बीस हजार से ज्यादा लोग ग्रेजुएट कर चुके हैं कोडिंग इन्वेडर्स से, ट्वेंटी थाउजेंड सक्सेसफुल कैंडिडेट्स दोस्तों, ये छोटा फिगर नहीं है। और ये साढ़े छह महीने का कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपको एक इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन भी मिलता है। तो दोस्तों, देर किस बात की, घंटी बजाइए, एक फ्री काउंसलिंग कॉल अवेल करिए डेटा एनालिस्ट कोर्स के लिए, और कोर्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा आप। और जब आप सब्सक्राइब करेंगे ना दोस्तों, तो उसमें कोड डालिएगा TCD27। TCD यानी कि तो Chanakya Dialogues, 27 यानी कि 27% डिस्काउंट। देर किस बात की, बजाइए घंटी, लगाइए कॉल। और हां, शहबाज शरीफ साहब, आप भी कर लीजिए, आप भी ये कोर्स कर लीजिए, कम से कम आपको इतना तो पता लग जाएगा कि चार जंगें लड़ी थी, चारों आपने हारी, सबको आप चूरन बेच रहे हैं तीन जंगों का यार, है ना। What a shame. इसकी मैं बातें आपको बताऊंगा दोस्तों, आप सुनना ना आपको मजा आए तो नाम बदल देना। ये देखो, ये भाई कहता है we are prepared to talk to them. एहसान कर रहा है ये Bharat के ऊपर, समझिए आप, ये एहसान कर रहा है Bharat के ऊपर। ये कह रहा है we are prepared to talk to them provided that the neighbour is serious to talk on serious matters because war is no more an option. मतलब India सीरियस ही नहीं है। अच्छा, दूसरी चीज, Pakistan has fought three wars, it has fought three wars in the last 75 years which resulted in more poverty and lack of resources. These resources, यानी कि पाकिस्तान ने 75 साल में तीन लड़ाइयां लड़ी, उससे दोनों पार्टियों को नुकसान हुआ। ये जो हमने खर्च कर दिया था जंगों में, ये जो हमने जंगों में खर्च कर दिया था, क्या हम लोगों के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते थे? अबे गधे, जंगें तुमने स्टार्ट करी और तुम कहते हो बहुत कुछ खोया। Bharat ने कुछ नहीं खोया, तुमने अपना आधा मुल्क खो दिया। यहां पे ज्ञान मत बांटो बेटा, शहबाज शरीफ बेटा, Bharat को ज्ञान मत बांटो। तुम्हारे ईस्ट पाकिस्तान को हमने बांग्लादेश बना दिया, तुम हमें क्या लेक्चर दे रहे हो? अच्छा जी, फिर देखो, our neighbour has to understand, हमारे पड़ोसी को समझना पड़ेगा, है ना। ऐसी बात करता ना, ऐसे करके शहबाज शरीफ ऐसे करके, हमारे पड़ोसी को समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा पड़ोसी को? कि हम लोग एक, we cannot be normal neighbours until serious issues are addressed through peaceful and meaningful discussions. यानी कि बेसिकली ढाक के तीन पात। ये वापस बिना कहे कश्मीर पे आ गया। ये इतने बड़े बेवकूफ हैं, मैं बता रहा हूं, या तो पूरी पाकिस्तानी कौम ने अफीम खा रखी है, मुझे नहीं पता, कुछ इनके साथ बड़ी सीरियस प्रॉब्लम है। ठीक है, ये कहते हैं Bharat हमारे साथ ट्रेड नहीं करता, राइट, Bharat ने ये नहीं करा, हमारे साथ ये नहीं करा। अरे बेवकूफों, ट्रेड तुम्हारे इमरान खान ने रोकी थी, हमने थोड़ा ना रोकी ट्रेड, हमने थोड़ा ना रोकी। और सबसे पहले Bharat ने इनको क्या बोला था कि हमारे, यानी कि Bharat और अफगानिस्तान के बीच में पाकिस्तान आता है, आप हमें राहदारी दे दीजिए, हम आपको पैसे दे देंगे, आप हमें जाने का रास्ता दे दीजिए अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया ट्रेड के। नहीं, हम Bharat को रोकेंगे, हम Bharat की तरक्की रोकेंगे। Bharat ने बोला ठीक है भाई, हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं तुमसे, तुमने मना कर दिया, कोई बात नहीं, तुम्हारा देश है यार, हम जबरदस्ती घुसेंगे नहीं तुम्हारे अंदर। तो Bharat ने कुछ अरब डॉलर खर्च करके चाबहार पोर्ट बना दिया। अब वो ईरान से चला गया, अब ईरान से Bharat पूरी ट्रेड कर रहा है, ईरान के थ्रू अफगानिस्तान भी जा रहा है, ईरान के थ्रू वो सेंट्रल एशिया भी जा रहा है, ईरान के थ्रू रशिया भी जा रहा है। अब इनको आ रही है मौत पाकिस्तानियों को कि यार ये तो हमारा पत्ता काट दिया Bharat ने। जब Bharat तुमसे प्यार से बोल रहा था कि हमें राहदारी दे दो, तब तो तुम चौधरी बन रहे थे कि नहीं, हम हैं गांव के चौधरी, हम तो तुम्हें अलाउ नहीं करेंगे। Bharat ने बोला ठीक है भाई, आप चौधरी हो तो कोई बात नहीं, हम दूसरे गांव चले जाएंगे। अब फिर इनको मौत आ रही है कि Bharat ने ऐसा क्यों कर दिया, Bharat हमें आईपीएल नहीं खेलने देता, Bharat हमारे साथ ट्रेड नहीं करना चाहता। यार एक तो ना ये नशेड़ियों का देश है, मैं बता रहा हूं, पूरा मुल्क में नशेड़ी भरे हुए हैं।
एक नशेड़ी यह कहता है कि हम Bharat के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, इमरान खान। दूसरा नशेड़ी कहता है ट्रेड कर दो। अभी इसका जुम्मा जुम्मा चार पांच दिन की इसकी मतलब प्राइम मिनिस्टरशिप है शहबाज शरीफ की, उसके बाद यह चला जाएगा, दूसरा बंदा आ जाएगा इसकी जगह, फिर वो बोलेगा हां करनी है नहीं करनी है। यहां पे पाकिस्तान में कोई पॉलिसी थोड़ा ना है यार, जिसकी जो मर्जी आई, जिसकी जो मर्जी आई वो ये अपनी बकवास करता रहता है। कोई कहता है कि ट्रेड करो, कोई कहता है मत करो, कोई कहता है कश्मीर पे बात करेंगे, कोई कहता है कश्मीर को सौ साल के लिए बंद रख दो, पहले जियो इकोनॉमिक्स की बात करेंगे। वो इनका बाजवा कहता था। ये पूरी कंफ्यूज्ड कौम है यार, ये कभी कुछ बोलती है, कभी कुछ बोलती है, कभी कुछ बोलती है। अच्छा, एक पाकिस्तान की चीज कांस्टेंट है जो कभी नहीं बदलती, हाथ ऐसे ही रहते हैं भाइयों के, हाथ ऐसे ही रहते हैं भाइयों के। इनको चाहिए सब कुछ Bharat से, लेकिन Bharat के लिए कुछ करना नहीं है। मांगते हैं ना, ये मांगने में एक्सपर्ट हैं। हमारे साथ ट्रेड भी कर लो, हमें ये भी दे दो, हमारे इससे बातचीत कर लो, ये मजाकरात कर लो, सब कुछ कर लो, लेकिन Bharat को कुछ नहीं देना, वन वे टिकट। तो दोस्तों जैसे पाकिस्तान जलील हो रहा है ना, चाइना के सामने नतमस्तक, Bharat को कह रहा है भैया प्लीज बात कर लो, Modi ji please, Modi ji please, और अरे मोदी जी ऐसे थोड़ा ना होता है, प्लीज थोड़ी सी बात कर लो ना, मैं बहुत बुरा लग रहा है, प्लीज हमसे बात कर लो। वैसे ही जो पाकिस्तान के, जो पाकिस्तान के पैदा करे सपोले हैं, मैं बात खालिस्तानियों की कर रहा हूं, उन सपोलों का क्या स्टोरी है उनकी, ये देख लीजिए। अब ये देख लीजिए, UK mission attack, NIA raids 31 locations in Punjab and Haryana. NIA ने अपना काम शुरू कर दिया, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। मैं आपको डे वन से बोल रहा था ना दोस्तों, डे वन से मैं आपको क्या बोल रहा था, मैं आपको यह बोल रहा था कि इनके पीछे एनआईए लगाओ, ये चिड़िया की तरह चहकेंगे और तोते की तरह गाएंगे। और तोता गाता नहीं है, तोता क्या करता है, तोता कुछ तो करता है, ये तोते की तरह करेंगे दोस्तों, और मैना की तरह गाएंगे, कोयल की तरह गाएंगे, और ये कोयल की तरह गा रहे हैं खालिस्तानी। ये देखिए, Locations where searches were carried out include two premises linked to UK-based NGO Khalsa Aid. यही रवि सिंह है जिसको रवि सिंह को मैं इतने सालों से कह रहा हूं कि रवि सिंह चोर है। रवि सिंह कहता है मैं लंगर लगाता हूं, भूखों को खाना खिलाता हूं। ये उस, ये पता है क्या करता है रवि सिंह? रवि सिंह के ऊपर तो फ्रॉड के इतने इल्जाम है, रवि सिंह से पूछ लो, और भाई जो तुम्हें पैसा मिलता है तुम उसका करते क्या हो? रवि सिंह फट से विक्टिम कार्ड खेलेगा, फट से विक्टिम कार्ड खेलेगा रवि सिंह। आप पूछो उससे, कितने लोगों ने, सिख भाइयों ने सवाल पूछे हैं कि भाई तूने बोला लंगर लगाना है, अच्छा काम है लंगर लगाना, वाई नॉट, सबको फायदा होता है, ये तो भगवान का काम है लंगर लगाना, उसके पैसे का तो हिसाब दे। पैसे का हिसाब नहीं देता ये, पैसे का हिसाब नहीं देता। ये सौ रुपए लेता है, दस रुपए का लंगर लगाता है, नब्बे रुपए अपनी जेब में। ये इसका धंधा है। Khalsa Aid is actually business for Ravi Singh. ठीक है जी। अब देखो एनआईए ने रेड कहां कहां करी है, ये करी है डिस्ट्रिक्ट मोगा, बरनाला, कपूरथला, जलंधर, होशियारपुर, तरनतारन, लुधियाना, गुरदासपुर, एसबीएस नगर, अमृतसर, Muktsar, Sangrur, Patiala and Mohali in Punjab and Sirsa in Haryana. यानी कि हरियाणा की एक डिस्ट्रिक्ट में, बाकी सारे पंजाब के डिस्ट्रिक्ट में एनआईए ने लगातार दर लगातार रेड करी है। और इस रेड के अंदर क्या मैसिव रेड्स इन्होंने करी हैं और ये सारा का सारा जो है ये इनका चिट्ठा कच्चा पता लग गया। Digital data containing high information ये पकड़ा गया है। पूरी खालिस्तानी की प्लानिंग जो India में बैठ के चुप चुप करके प्लानिंग कर रहे थे और जिनका बाहर से संबंध था। मैं तो यही बात कहता रहा हूं, अगर आपने Chanakya Dialogues देखा है तो आपको पता होगा कि Major Gaurav Arya लगातार यही बात कह रहा है कि इनकी नस जो है ना यहां से कटेगी। इनको बकवास करने दो, लंदन में जो बकवास कर रहे हैं इनको करने दो, ऑस्ट्रेलिया में जो बकवास कर रहे हैं, कनाडा में बकवास कर रहे हैं, यूएस में बकवास कर रहे हैं, बकवास करने दो। बकवास के अलावा खालिस्तानी कुछ कर ही नहीं पाए आज तक। लेकिन जो इनकी यहां पे जड़ें हैं ना, इनको यहां पे ठोको खालिस्तानियों को। इन्होंने सिख भाइयों का नाम खराब करा है, इन्होंने सिखी का नाम खराब करा है। खालिस्तानी हैं ये बदनुमा दाग हैं, इनको सबसे पहले मिटाना है इस दाग को। तो दोस्तों ये स्टोरी है इनकी, देखो। अच्छा जी, anti India campaign organised by Khalistan supporters in Canada, British Columbia. अब ये एंटी India कैंपेन इन्होंने करी है ब्रिटिश कोलंबिया में, और Khalistan supporters continued their campaign against Indian diplomats in Canada, kill India and wanted have been placed. अच्छा जी, ये इन्होंने बोला है कि हरदीप सिंह निज्जर को India ने मरवा दिया। हमने तो नाम भी नहीं सुना था निज्जर का इसके मरने के पहले, ठीक है जी। अच्छा ये अब ये बकवास कर रहे हैं खालिस्तानी ना, प्रोटेस्ट करो तुम यार, तुम्हें किसने रोका है? देखो सुनो, मैं खालिस्तानी हूं, तुम्हें एक बात बता दूं जो तुम्हें शायद पता हो नहीं पता हो, मैं तुम्हें एक बात बता देता हूं पूरी स्टोरी क्या है बेटा। बेटा देखो ऐसी स्टोरी है, तुम कूटे जाओगे और तुम्हारा कुटना शुरू हो गया है, ठीक है तुम्हें, और मैं बता रहा हूं ये खालिस्तानी इतने डरपोक हैं, ये इतने डरपोक हैं, इनके दो तीन लीडर को जब ठोका ना किसी ने आपस में ही रंजिशों में ठोक दिया, ये ये जो भाई लोग हैं ये अंडरग्राउंड हो गए। गुरपतवंत सिंह पन्नू गायब, चुपचाप से एक दिन आया, वीडियो बनाया, गायब। अरे खुल के घूमना यार, नाम इतना लंबा है तेरा गुरपतवंत सिंह पन्नू, कोई सोचेगा पता नहीं शेर ही आ रहा होगा, वहां से खरगोश निकला, चूहा निकला, क्या फायदा हुआ यार। तो ये खालिस्तानी अब वहां पे झंडा लेके हाय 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 करो तुम, हाय हाय सानू की, हमें फर्क पड़ रहा है कोई, करो तुम हाय हाय, गलत काम करोगे ठोक दिए जाओगे। कैसे लंबे लंबे केस अभी तुम्हारे लिए बन रहे हैं, मैं बता रहा हूं ये चीज, मैं जो बोल रहा हूं ना वो प्रपोजल हो गया एक्सेप्ट, और अभी आपको हफ्ते दस दिन के अंदर पता लग जाएगा इनके ऊपर कनाडा के अंदर इतने लंबे लंबे केस फाइल करे जाएंगे, इतने लंबे लंबे केस भाई केस फाइल करे जाएंगे, ठीक है, कोर्ट में जाना पड़ेगा, पुलिस पकड़ेगी, जितने दिन तक तुम पुलिस की हिरासत में रहोगे या जितने दिन तुम जेल जाओगे या नहीं भी जाओगे, पैसे तुम्हारे खर्च होंगे। देखते हैं तुम्हें पन्नू कब तक पैसे देता है और ये रवि सिंह कब तक तुम्हें पैसे देता है, देखते हैं।
ठीक है, अब तुम देखना, तुम्हारी तो वाट लगने वाली है बेटा, बहुत वाट लगने वाली है। तुम लोग बहुत चूहे की तरह इतने उछल के कुतर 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 चौबीस घंटे खालिस्तानी हो, तुम्हारी वाट लगने लगी है बेटा। तो दोस्तों आखिर मैं एक बात आपको बता दूं कि अगर आप डेटा एनालिस्ट की फील्ड में अपना फ्यूचर देखते हैं, अपना भविष्य देखते हैं, तो Coding Invaders का कोर्स आप जरूर कीजिए। ये लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरा जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करिए और मेरे नाम का कोड वहां पे डालिए, यानी T C D twenty seven, T C D सत्ताईस। जैसे ही आप डालेंगे आपको सत्ताईस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों, तो भूलिएगा मत। अगर आपको वीडियो पसंद आए ना तो उस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, एक बार सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।